दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको सिखाएंगे अगर आपके phonepe में आपके सामने कुछ इस तरीके से problem शो हो जाता है, जैसा कि देखेंगे unable to proceed, और यहाँ पर आपको बताया जाता है too many failed login attempts please try after बाईस आवर, यानी कि अगर आपके सामने इस तरीके से problem आता है, अगर आप फिर से यहाँ पर ट्राई अगेन पर क्लिक करते हैं तो फिर भी आपके सामने यही problem आएगा। तो ये problem आपके पास कैसे आता है, इसका क्या रीजन होता है, उसके बाद इसे कैसे सॉल्व करेंगे वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर डिटेल्स में बताने वाला हूँ। जैसे कि हम आपको बताते हैं इसका रीजन। इसका रीजन ये होता है कि जब आप अपने phonepe अकाउंट को लॉगिन करते हैं, लॉगिन करने वक्त वहां पर आपको अपना एक पिन डालना होता है जो आप बनाते हैं लॉगिन पिन। अगर आप वो भूल जाते हैं और आप गलत डालते हैं तब आपके सामने ये problem आता है। उसके बाद आप एक बार या दो बार डालेंगे, आपके सामने यहाँ पर ये problem नहीं आएगा कि आपको बाईस आवर के बाद आपको यहाँ पर प्रयास करना है। तो अगर आप यहाँ पर बार बार ये कोशिश करते हैं और अपना गलत यहाँ पर पिन डालते रहते हैं, अपना लॉगिन पिन, तब आपके सामने ये problem आता है। और इस problem को सॉल्व करने के लिए आपको बाईस घंटे का वेट करना होगा, जैसे कि यहाँ पर आपको बता दिया जाता है, तभी आपका अकाउंट ओपन होगा। जैसे कि अगर आप यहाँ पर बाईस घंटे का इंतजार नहीं करेंगे, एक या दो घंटे के बाद फिर प्रयास करेंगे तो फिर से आपके सामने यही problem आ जाएगा। इसका मतलब ये होता है कि phonepe सोचता है कि हो सकता है कि आपके अकाउंट को कोई दूसरा लॉगिन करने की कोशिश कर रहा है, इसलिए उसे अपना लॉगिन पिन नहीं पता है। तो वह कहता है कि अब आप बाईस आवर के बाद प्रयास कीजिए, हो सकता है कि तब तक आपको पता चल जाए कि हमारे अकाउंट को कोई लॉगिन कर रहा है। अगर आप ही कर रहे हैं और आप भूल गए हैं अपना लॉगिन पिन, तब आप कैसे लॉगिन करेंगे बाईस घंटे के बाद, वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। और इससे पहले आप यहाँ पर लॉगिन नहीं कर पाएंगे, कुछ भी आप कर लीजिए और यहाँ पर लॉगिन नहीं कर पाएंगे। जैसे कि हम चलते हैं अपने phonepe में, ये हमारे पास स्क्रीनशॉट है और ये कल का स्क्रीनशॉट है। तो हम यहाँ पर अपने phonepe को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जैसे कि ही आपका इस तरीके से phonepe ओपन होता है, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होता है और उसके बाद प्रोसीड करना होता है। आपके सामने इस तरीके से पेज आता है और यहाँ पर आप अपना इंटर यहाँ पर पासवर्ड जो होता है, अपना लॉगिन पिन, वो आप गलत डालते हैं। जैसे हम फिर से एक बार यहाँ पर गलत डाल के आपको दिखाते हैं। इस तरीके से मैंने डाल दिया और लॉगिन पर क्लिक किया। अब यहाँ पर देखेंगे कि आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाता है, बट यहाँ पर आपके सामने पहली या दूसरी बार में आपके सामने यहाँ पर वॉइस हॉवर इंतजार करने का पेज नहीं दिया जाता है। यानी कि यहाँ पर कहता है कि हो सकता है गलती से आपके पड़ गया है, तो आपको ट्राई अगेन पर क्लिक करके अपना फिर से डाल लेना है। तो हम यहाँ पर ट्राई अगेन पर आप फिर से क्लिक करेंगे, फिर से यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे, प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब बात आती है कि आपको पता ही नहीं है कि आपका लॉगिन पिन क्या है, आपका पासवर्ड क्या है, तब उस वक्त आपको यहाँ पर मिल जाता है लॉगिन अदर ऑप्शन। तो आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद तीन ऑप्शन आ जाते हैं। सबसे पहला login with OTP, login with sending SMS और उसके बाद चेंज मोबाइल नंबर। अगर आप मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं तो नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करके मोबाइल नंबर चेंज कर लीजिए। और अगर आपको यहाँ पर OTP चाहिए, आप OTP के थ्रू भी लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आपको कैसा OTP चाहिए, phonepe में चाहिए OTP या आपके मोबाइल नंबर पर सेंड किया जाए। तो मेरा यहाँ पर यही कहूँगा कि आपको अपने लॉगिन विथ OTP यानी कि इस पहले वाले ऑप्शन पर आपको मंगाना होगा। तो हम यहाँ पर लॉगिन विथ OTP पर क्लिक करेंगे। अब हमारे इसी नंबर पर phonepe की तरफ से एक OTP भेजा जाएगा जो 5 अंकों का होगा, वो यहाँ पर आपको डालना होगा। या तो दोस्तों आप OTP ऑटोमेटिक यहाँ पर पड़ जाएगा, जैसे कि हमारा आया हुआ है यहाँ पर 26 59 और 02, तो हम यहाँ पर डालेंगे और हमारा पड़ चुका है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे कि अब हमारा जो phonepe अकाउंट है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब यहाँ से हम इससे परमिशन देंगे, अलाउ करेंगे, अलाउ करेंगे। अब यहाँ पर हमारा phonepe अकाउंट यहाँ पर चालू हो चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो कुछ ये तरीका होता है अपने phonepe अकाउंट को ओपन करने का। अगर आपके सामने कुछ ये वाला problem आया हुआ है तो यहाँ पर आप कोई भी ट्रिक अप्लाई नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर आपको 22 आवर का वेट करना है और 22 आवर के पहले एक भी बार आपको ट्राई नहीं करना है, नहीं तो आपको जब ही आप ट्राई करेंगे फिर से वहाँ से आपके 22 आवर जोड़े जाएंगे। तो आपको मैं यही कहूँगा कि आपके पास इस तरीके से आया हुआ है तो 22 घंटे का इंतजार कीजिए और उसके बाद आप यहाँ पर इस तरीके से लॉगिन कीजिए, जो मैंने आपको बता दिया है। अगर लॉगिन पिन भूल गए हैं तो आपको OTP के माध्यम से यहाँ पर लॉगिन कर लेना है और आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।